Welcome dear students to the journey of loving chemistry. This is Vinisha Jain from Ajmer. आज हम लोग organic chemistry की सीरीज के लेक्चर फोर में हैलोफॉर्म रिएक्शन को डिस्कस करेंगे। कल आप लोगों का CBSE ट्वेल्थ का एग्जाम है और हैलोफॉर्म रिएक्शन एनसीईआरटी में चैप्टर थ्री में गिवन है और कोर्स में आपके चैप्टर वन और चैप्टर टू आ रहा है, लेकिन बच्चों ये रिएक्शन आपको एग्जाम में करके जाना ही जाना है। किसी भी चेन रिएक्शन के अंदर इसका क्वेश्चन फंस सकता है। तो हैलोफॉर्म रिएक्शन क्या होती है, शॉर्ट नोट क्या होगा, रिएजेंट्स क्या होंगे, प्रोडक्ट्स क्या होंगे, में सीखेंगे। ये पूरा वीडियो सिर्फ हैलोफॉर्म रिएक्शन के लिए डेडिकेटेड होगा, ठीक है। सबसे पहला पॉइंट, मैक्सिमम बुक्स में ये स्टेटमेंट होता है, haloform reaction is given by two ol and two one. सबसे पहला स्टेटमेंट। इसके पहले मैं एक बात और आपको बता दूं कि जैसा कि इस रिएक्शन का नाम है हैलोफॉर्म रिएक्शन, तो यहां पर हैलोफॉर्म फॉर्म होता है, इसलिए नाम हैलोफॉर्म रिएक्शन है। आप लोग जानते हैं कि organic chemistry में कभी किसी रिएक्शन का नेम इस हिसाब से होता है कि उसमें हमने यूज क्या किया, reagent क्या काम में लिया, सबस्ट्रेट क्या काम में लिया। जैसे आप जानते हैं फिनॉल में आता है क्यूमीन प्रोसेस, तो उसमें हम क्यूमीन से फिनॉल बनाते हैं, इसलिए कभी साइंटिस्ट के नेम से नाम होता है। जैसे हम कह रहे हैं हॉफमैन्स ब्रोमामाइड रिएक्शन, तो हॉफमैन साइंटिस्ट का नाम है और ब्रोमामाइड इंटरमीडिएट का नाम होता है। Kolbe's reaction, Schmidt reaction, Reimer Tiemann reaction, Wurtz reaction, Fittig reaction, ये सारी रिएक्शन आपके साइंटिस्ट के नाम से है। तो कभी साइंटिस्ट के नाम पर, कभी इंटरमीडिएट के नाम पर, कभी किसी का कोई पर्टिकुलर नाम लेके भी बना दी जाती है नेमिंग रिएक्शन, जैसे हॉफमैन्स मस्टर्ड ऑयल रिएक्शन। तो इस रिएक्शन में आपका आइसोथायोसाइनेट बनता है जो मस्टर्ड ऑयल जैसी स्मेल रखता है, तो वो नाम रख दिया। तो यहां जो नाम है इसमें हैलोफॉर्म यूज नहीं आता, इसमें हैलोफॉर्म प्रोड्यूस होता है। तो सबसे पहले आप ध्यान रखें, प्रोडक्ट इज हैलोफॉर्म और हैलोफॉर्म होता है C H X three, C H three X नहीं, हैलोफॉर्म होता है सी एच एक्स थ्री। अब ध्यान देना, अगर एक्स की वैल्यू सी एल रख दी तो हैलोफॉर्म, नाउ हेलो की जगह क्लोरीन पुट करो तो क्लोरोफॉर्म।
C H B R three, halo की जगह ब्रोमो पुट करो तो नाम आ गया ब्रोमोफॉर्म। फ्लोरीन पुट करो नाम आ जाएगा फ्लुओरोफॉर्म। और इसी तरह से आयोडीन पुट करो तो नाम आ जाएगा आयोडोफॉर्म। तो कितने तरह के हैलोफॉर्म्स होते हैं? चार, क्लोरोफॉर्म, ब्रोमोफॉर्म, क्लोरोफॉर्म और आयोडोफॉर्म। इसमें से आपके ये वाला, ये वाला और ये वाला, ये तीनों कलरलेस हैं और केवल आयोडोफॉर्म का येलो कलर का पीपीटी होता है। तो अगर किसी का पीपीटी फॉर्म होगा तो आप जानते हैं कि उसको हम डिस्टिंक्शन टेस्ट के लिए काम में ले सकते हैं। तो जब हम हैलोफॉर्म रिएक्शन में आयोडोफॉर्म बनाएंगे, जब हम हैलोफॉर्म रिएक्शन में पर्टिकुलर हैलोफॉर्म आयोडोफॉर्म बनाएंगे तो हम उस रिएक्शन को एज अ टेस्ट भी काम में ले सकते हैं। क्यों ले सकते हैं? क्योंकि आयोडोफॉर्म का येलो पीपीटी होता है और जिस भी रिएक्शन में कोई विजिबल चेंज है, पीपीटी है, कलर है, गैस है, स्मेल है, हम जानते हैं ऐसी रिएक्शंस को हम टेस्ट के फॉर्म में ले सकते हैं। तो whenever iodoform form, this reaction can be used under the name iodoform test. General तो है हैलोफॉर्म रिएक्शन, उसमें आप चारों बनाइए और जब आप आयोडोफॉर्म बनाएंगे तो इस रिएक्शन का नाम हो जाएगा आयोडोफॉर्म टेस्ट। ओके, अब सुनिए, सबसे पहला point, haloform reaction is given by two ol and two one. ये स्टेटमेंट मैक्सिमम बुक्स में लिखा रहता है। अब मैं आपसे पूछना चाहूंगी कि अगर आपने टू ऑल और टू ओन के मतलब को समझा तो क्या आप जानते हैं टू ऑल का मतलब जिसमें टू नंबर के कार्बन पे ओ एच है। मैंने कहा प्रोपेन टू ऑल, आप समझ गए हाँ ये तो देगा क्योंकि ये टू ऑल है। मैंने आपसे कहा प्रोपेन टू ओन, आपने कहा यस मैम टू ओन। मैंने कहा ब्यूटेन टू ओन, आपने कहा यस मैम ये भी रिएक्शन देगा। मैंने कहा ब्यूटेन टू ऑल, आपने कहा यस मैम रिएक्शन देगा। मैंने कहा ब्यूटेन वन ऑल, आपने कहा नो मैम टू ऑल देते हैं, ये तो वन ऑल है, ये रिएक्शन नहीं देगा। तो क्या आप समझ गए कि ये रिएक्शन वन ऑल और टू ऑल के बीच में डिस्टिंक्शन टेस्ट का काम कर सकती है, क्योंकि टू ऑल्स देंगे वन ऑल नहीं देंगे। उसी तरह से मैंने कहा बच्चों पेंटेन टू ओन, बताइए पेंटेन टू ओन ये रिएक्शन देगा? आपने कहा देगा मैम टू ओन है। आप कहोगे नहीं मैम ये रिएक्शन नहीं देगा। तो आप ये देख सकते हैं कि टू ओन के सामने कोई भी अदर कीटोन आ जाए तो उसके बीच में भी ये रिएक्शन एक डिस्टिंक्शन टेस्ट का काम कर सकती है। मैं आपको ये बताना चाह रही हूँ कि ये जो स्टेटमेंट लिखा हुआ रहता है, इस स्टेटमेंट में एक कमी है, एक गलती है। अगर मैं आपसे कहूँ कि क्या बच्चों इथेनॉल ये रिएक्शन देगा, तो आप इथेनॉल का स्ट्रक्चर ड्रॉ करोगे।
जिस कार्बन पे OH है वो अदर वन कार्बन से कनेक्टेड है, प्राइमरी अल्कोहल है और फर्स्ट नंबर के कार्बन पर ही OH है, तो ये वन ऑल है। अब क्या वन ऑल ही रिएक्शन देते हैं? नहीं देते हैं, लेकिन बच्चों इथेनॉल हैलोफॉर्म रिएक्शन देता है। इसके बाद आपको लिख कर दिया गया इथेनल, क्या मैं कहूँ आप सीधे इसे रिजेक्ट कर दोगे, क्योंकि आप कहोगे कि मैम ने कहा टू ऑल और टू ओन, ओन मतलब कीटोन और इथेनल तो एल्डिहाइड है, तो एल्डिहाइड है तो वो ये रिएक्शन कैसे देगा, जबकि सच ये है कि इथेनल भी हैलोफॉर्म रिएक्शन देता है। इथेनल क्या है? C H three C H O, इसको अच्छे से खोलो, C H three C double bond O H, ये भी रिएक्शन देगा। अब हमें लगा कि अगर हम ये स्टेटमेंट याद करते हैं कि this reaction is given by two ol और टू ओन, तो उस स्टेटमेंट में इथेनॉल कट रहा है, उस स्टेटमेंट में इथेनल कट रहा है, तो फिर ऐसा कोई स्टेटमेंट बनाया जाए जिसमें ये दोनों कंपाउंड भी इन्वॉल्व हो जाएं, हमें इस बारे में सोचना होगा। तो फिर हमने यहाँ पर एक चेंज किया और हमने और एक्यूरेट स्टेटमेंट को यूज किया, और वो एक्यूरेट स्टेटमेंट है haloform reaction is given by those compounds having, having CH3 CHOH और CH3 C double bond O unit. क्या चेंज किया मैंने कि हैलोफॉर्म रिएक्शन ORGANIC CHEMISTRY का हर वो कंपाउंड देगा जिसमें या तो C H three C H O H unit हो या C H three C O unit हो। अब बताइए हैलोफॉर्म रिएक्शन आपके कोर्स में है, क्योंकि ये रिएक्शन टू ओन भी दे रहे हैं तो ये रिएक्शन अल्कोहल वाले ग्रुप वाले भी कंपाउंड्स देते हैं, तो अल्कोहल अगर कोर्स में है तो हमें हैलोफॉर्म रिएक्शन करके जाना चाहिए। अब आप चेक करिए क्या इथेनॉल में ये यूनिट है। अब आप इथेनॉल को सेट करिए, एडजस्ट करिए, ये आ गया आपका सी एच थ्री, ये सी एच टू और ये आपका O H, C H two और सी से ओ एच जुड़ा है। अब आप चेक करिए ये यूनिट आ रही है नहीं आ रही है। अब आप देखिए इथेनल, चेक करिए ये यूनिट आ रही है नहीं आ रही है, ये देखिए, समझ आया। तो सब लोग को ध्यान देना है, हैलोफॉर्म रिएक्शन वो कंपाउंड्स देते हैं जिनमें C H three C H O H unit या C H three C O unit होती है। क्या आप मानते हैं इस स्टेटमेंट में ये स्टेटमेंट मर्ज है? बोलिए, चेक करिए, इस स्टेटमेंट में ये स्टेटमेंट मर्ज है। बिल्कुल सही बात है बच्चों, क्योंकि टू ऑल का भी तो यही यूनिट आएगा। You know the meaning of two ol, कितनी भी बड़ी कार्बन चेन हो, टू नंबर के कार्बन पर ओ एच होगा। नाउ यू कैन सी इसकी तीन वैलेंसी फ्री है, वन टू थ्री, इसकी एक, यू कैन सी ये यूनिट आ चुकी है।
ये यूनिट टू ओन में होगी ही होगी। सपोज करो आपकी छह कार्बन की चेन है, अब आपको टू ओन बनाना है। टू ओन का मतलब सेकंड नंबर पे ओन, इसकी कितनी बची? तीन। चेक कर लो, ये यूनिट अपने आप आ गई। तो सब लोग इस स्टेटमेंट को नोट करेंगे। ये स्टेटमेंट करेक्ट है लेकिन इनकम्प्लीट है, और ये स्टेटमेंट करेक्ट भी है और कंप्लीट भी है। तो हैलोफॉर्म रिएक्शन में आप पहला पॉइंट नोट करेंगे, haloform reaction is given by those compounds having C H three C H O H और C H three C O unit. ठीक है, अब अपन इसकी प्रैक्टिस करते हैं। मैं आपको सेवन एट कंपाउंड्स दूंगी, आप उनका स्ट्रक्चर ड्रॉ करोगे, फिर आप उनमें यूनिट को चेक करोगे यूनिट है या नहीं है। Haloform reaction is given by compounds having C H three C double bond O और C H three C H O H unit. ठीक है, चलिए फर्स्ट ट्राई करिए एसिटिक एसिड। यस, ट्राई करिए। एसिटिक एसिड होता है C H three C O O H. आपने इसे खोला तो ये आया C H three C double bond O O H. आप कहेंगे अरे मैम इसमें ये यूनिट है, ये देगा नहीं। बच्चों ये नहीं देगा, क्योंकि ये जो सी ओ यूनिट है ये एसिडिक ग्रुप का है। हमें जो सी ओ ग्रुप चाहिए वो कीटोन या एल्डिहाइड वाले ग्रुप में से चाहिए। तो इसका मतलब ये reaction haloform reaction acetic acid नहीं देगा, क्योंकि इसका सीओ कीटोन का नहीं, कार्बोक्सिलिक एसिड का सीओ है। ठीक है, तो ये नहीं देगा। Number two, pyruvic acid. Now pyruvic acid क्या होता है? C H three C double bond O C double bond O O H. तो आप देख सकते हैं कि ये वाला सीओ तो एसिड वाला है, लेकिन ये वाला सीओ जो है वो कीटोन वाला है। तो अब आप देख सकते हैं कि इसमें ये वाली यूनिट प्रेजेंट है और ये यूनिट होने की वजह से ये हैलोफॉर्म रिएक्शन देगा। ठीक है, थर्ड दिया मैंने आपको टू पेंटेनॉन। मैं सोचती हूँ हम इसका स्ट्रक्चर भी नहीं लिखेंगे, हम वो टाइम वेस्ट नहीं करेंगे। जैसे ही हमने देखा टू ओन, हमने यस कर दिया कि वो रिएक्शन देगा। और फिर भी आप करना चाहें तो पेंट के पांच कार्बन बनाइए, टू पर ओन बना दीजिए, इस कार्बन की तीन वैलेंसी, इसकी दो, इसकी दो, इसकी तीन। You can see ये यूनिट आ चुकी है और यूनिट आते ही ये टेस्ट देगा। ठीक है, डी दिया मैंने आपको पेंटेन थ्री ओन, तो आपने जैसे ही देखा थ्री ओन है, ये रिएक्शन नहीं देगा। अगला कंपाउंड मैंने आपको दिया इथेनल, इथेनल अल एल्डिहाइड ईथ, दो carbon, C H three C H O, आपने इसे खोला C H three C double bond O H, इसमें ये यूनिट आ रही है और ये सी ओ एल्डिहाइडिक से आया हुआ है, इसलिए ये टेस्ट देगा।
अगला कंपाउंड लिया मैंने एसिटोफिनॉन। आई होप आपको एसिटोफिनॉन आता है। एसिटोफिनॉन होता है बेंजीन रिंग के ऊपर सी ओ सी एच थ्री। अब आप इसे खोलिए, तो अगर आप इसे खोलेंगे तो ये आएगा C double bond O C H three. Now you can see वो जो यूनिट आपको चाहिए वो आ चुकी है सी एच थ्री सी ओ, इसलिए ये भी हैलोफॉर्म रिएक्शन देगा, ठीक है। उसके बाद मैंने अगला कंपाउंड लिखा बेंजोफिनॉन। बेंजोफिनॉन, तो बेंजोफिनॉन के अंदर रिंग के ऊपर C O C six H five होता है, तो इसमें यूनिट नहीं आ पाई, इसलिए ये टेस्ट नहीं देगा। देन मैंने आपको दिया ब्यूटेन टू ऑल। नाउ जैसे ही आपने टू ऑल देखा आपको यस कर देना है, बना के आप देख सकते हैं ब्यूट के चार कार्बन, टू पर आपको ऑल का ओ एच बनाना है, इसकी तीन वैलेंसी, इसकी दो, इसकी एक, इसकी तीन। यू कैन सी ये यूनिट आ चुकी है C H three C H O H, ये भी टेस्ट देगा। तो बहुत अच्छा क्वेश्चन तो ये भी बन सकता है कि इनमें से कौन हैलोफॉर्म रिएक्शन देगा कौन नहीं देगा, या ऐसे क्वेश्चन आ सकता है which pair can be distinguished by haloform reaction. तो जैसे ब्यूटेन टू ऑल और ब्यूटेन वन ऑल दे दिया तो टू ऑल देगा वन ऑल नहीं देगा, तो डिस्टिंक्शन हो सकता है। एसिटोफिनॉन और बेंजोफिनॉन दे दिया तो एसिटोफिनॉन में ये यूनिट है, बेंजोफिनॉन में नहीं है, तो इन दोनों को डिस्टिंक्शन किया जा सकता है। एसिड और पायरुविक एसिड, एसिटिक एसिड नहीं देगा, पायरुविक एसिड किया जा सकता है। टू पेंटेनॉन पेंटेनॉन देगा, थ्री पेंटेनॉन नहीं देगा। मतलब मैं ये कह सकती हूँ ORGANIC chemistry में अगर दस डिस्टिंक्शन टेस्ट है तो सात डिस्टिंक्शन टेस्ट आपके इस रिएक्शन से सॉर्ट आउट हो सकते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले हमने सीखा कि हैलोफॉर्म रिएक्शन कौन देता है, उसको हमने टेस्ट करना सीखा। हैलोफॉर्म रिएक्शन में अगर आप आयोडोफॉर्म बनाते हो तो आयोडोफॉर्म के येलो पीपीटी के कारण आप उस रिएक्शन को एक टेस्ट के फॉर्म में काम में ले सकते हो, ठीक है। अब सेकंड पॉइंट, पहला पॉइंट तो हो गया कौन देगा, अब सेकंड पॉइंट, पहला पॉइंट हो गया कौन देगा, अब सेकंड पॉइंट कब देगा, किसके साथ देगा, तो आपको लेना है हैलोजन प्लस एल्कली। एल्कली के लिए आप NaOH aqueous, KOH aqueous, Na2CO3 aqueous और K2CO3 ये यूज कर सकते हो, ठीक है। और तीसरा पॉइंट ध्यान रखना, हीटिंग करना है।
फोर्थ पॉइंट ध्यान रखना, हैलोफॉर्म बनेगा, हैलोफॉर्म फॉर्म्स। बच्चों आप लोग जानते हो ORGANIC CHEMISTRY का जब सब्जेक्टिव एग्जाम होता है तो एक क्वेश्चन आता है राइट शॉर्ट नोट। तो अब आप देखिए जब आप इस तरह से पॉइंट्स बना लें, नंबर वन कौन रिएक्शन देगा, नंबर टू किसके साथ देगा, नंबर थ्री क्या बनेगा, और नंबर फोर कोई कंडीशंस वगैरह हो प्रेशर टेम्परेचर की। तो आप इन चारों पॉइंट्स को मर्ज कर दीजिए तो आपका ORGANIC CHEMISTRY का शॉर्ट नोट तैयार हो जाता है। अब देखिए मैं हैलोफॉर्म का शॉर्ट नोट कैसे बना रही हूँ। When the compounds having CH3CO or CH3CHOH unit is heated with halogen in the presence of alkali, this, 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 comma, haloform forms. कौन रिएक्ट करेगा? When the compounds having this or this unit is heated with halogen, halogen आप चारों ले सकते हैं, बाकी जनरली हम जानते हैं हम फ्लोरीन नहीं लेते हैं। Halogen in the presence of alkali haloform forms. तो हैलोफॉर्म जैसे इस रिएक्शन को हैलोफॉर्म रिएक्शन कहा जाता है। ठीक है, शॉर्ट नोट आपको क्लियर हो गया। अब हम सीखते हैं कि रिएक्शन करते कैसे हैं। तो सबसे पहले मैंने, मुझे दो रिएक्शन सिखानी है आपको, एक उस यूनिट के साथ और एक उस यूनिट के साथ। तो सबसे पहले हमने ये यूनिट ली C H three C H O H. या एक काम करिए, थोड़ा इजी करते हैं, पहले वो यूनिट लेते हैं, C H three C double bond O unit मैंने ली, और आगे कुछ भी हो सकता है तो कुछ भी के लिए मैंने आर लगा दिया। ठीक है, किसके हेलोजन के साथ, किसकी प्रेजेंस में की, एल्कली के साथ। देखो बोलते जाओ लिखते जाओ, रटना नहीं है। कौन रिएक्ट करेगा, किसके साथ करेगा, किसकी प्रेजेंस में करेगा और हीटिंग करना है। इतना पैटर्न आपका डिसाइड हो गया। अब हम बहुत डीप मैकेनिज्म में न जाएँ और डायरेक्ट प्रोडक्ट बनाना सीखें तो भी एक रास्ता हमारे पास है, और दूसरा आप मैकेनिज्म पे जाना चाहो तो वो भी एक ऑप्शन हमारे पास है। पहले डायरेक्ट सीखिए। डायरेक्ट क्या होता है कि C H three C O unit में यहाँ से ब्रेक हो जाता है और जो मिथाइल ग्रुप होता है उसी का हैलोफॉर्म बनाया जाता है। ध्यान देना, मिथाइल ग्रुप का ही क्या बना दिया जाता है, हैलोफॉर्म। मैंने ऊपर सिखाया था हैलोफॉर्म। और ये जो रिमेनिंग पार्ट होता है इसमें ओ एन ए जुड़ जाता है। रिमेनिंग पार्ट में क्या जुड़ जाता है, ओ एन ए। तो R C O O N A plus N A और एक्स टू की वजह से एन ए एक्स आ जाएगा और एक आपका वाटर आ जाएगा। तो तीन रिएक्टेंट्स इधर होते हैं और चार प्रोडक्ट्स उधर होते हैं, ये आपको ध्यान रखना है। तो आपके पास एक क्वेश्चन आ सकता है, which statement is false about haloform reaction. ध्यान दीजिए, which statement is false about haloform reaction. Statement 1, in this reaction haloform forms, true.
सेकंड सुनिए, in this reaction sodium और potassium salt of carboxylic acid having one less carbon atom forms. Sodium और potassium salt of carboxylic acid having one less carbon atom. तो आप देख सकते हैं मैंने सॉल्ट बनाया और आप देख सकते हैं कि जो कंपाउंड मैंने लिया था उसमें से एक मिथाइल कम हो गया है और उसका हेलोफॉर्म बन गया है। तो जो मुझे एसिड का सॉल्ट मिला वो एक कम कार्बन वाला मिला। तीसरा, this reaction is given by the compounds having this और दिस यूनिट। चौथा, this reaction is given by all two ol ols and two ones. तो सारे टू ऑल और टू ओन देंगे, ये भी सही है। ये यूनिट रखने वाला हर कंपाउंड देगा, ये भी सही है। हेलोफॉर्म बनता है, ये भी सही है। और कार्बोक्सिलिक एसिड एक कम कार्बन एटम वाला बनता है, ये भी सही है। ठीक है। दूसरा, C H three C H O H unit वाला ले लिया और साथ में आर ले लिया। आगे कोई भी पार्ट हो, मुझे तो मिनिमम यूनिट ये चाहिए। इसकी भी रिएक्शन मैंने हेलोजन से कराई। इस बार मैं N A two C O three ले लेती हूँ, जो एन ए ओ एच के साथ है वही के ओ एच के साथ है, बस वहाँ आर सी ओ के बना देना। अब की बार मैंने N A two C O three ले लिया और हीटिंग करना है। अब ध्यान रखें कि जब आप टू ऑल से स्टार्ट करोगे तो तुम्हें ध्यान रखना है टू ऑल पहले टू ओन में ऑक्सीडाइज होता है। वापस से सुने, टू ऑल पहले टू ओन में ऑक्सीडाइज होता है, तो मैं कह सकती हूँ हेलोफॉर्म रिएक्शन में ऑक्सीडेशन भी होता है। यहाँ पर देखिए, जो आपने कीटोन लिया या जो आपने अल्कोहल लिया उससे आपको एसिड मिलेगा, ये भी ऑक्सीडेशन है। और टू ऑल का टू ओन में भी ऑक्सीडेशन होता है, तो हेलोफॉर्म रिएक्शन में ऑक्सीडेशन भी इन्वॉल्व है। तो सबसे पहले टू ऑल टू ओन में बदलेगा। सब अच्छे से जानते हैं टू ऑल को टू ओन में बदलने के लिए एक एक्टिव एच हटेगी और एक अल्फा एच हटेगी। तो आपको ये मन में समझना है कि पहले मैंने एक एक्टिव और एक अल्फा एच हटा दी, जैसे ही तुम ये हटा दोगे बताओ यहाँ आ जाओगे नहीं आ जाओगे, और फिर ये रिएक्शन तुम्हारी करीबी तैयार है। तो पहले एक एक्टिव एच, ओ के साथ वाली एक्टिव, फंक्शनल ग्रुप के पास वाला कार्बन अल्फा, अल्फा की हाइड्रोजन, अल्फा हाइड्रोजन, एक एक्टिव और एक अल्फा हाइड्रोजन पहले हटाओ, फिर इन दोनों को हटाने के बाद एक मिनट में बना दूं इसमें, जैसे ही आप इन दोनों को हटाओगे तो ये यूनिट आ जाएगी, ये यही तैयार हो गया ना। तो वापस वही मैं कहूंगी, यहां से बॉन्ड क्लीव होगा, जो मिथाइल पार्ट है उसका तुम्हें हेलोफॉर्म बनाना है, तो मिथाइल पार्ट का तुमने हेलोफॉर्म बना दिया। फिर ये वाला जो पार्ट है उसमें ओ एन ए जोड़ना है, R C O O N A, ठीक है, फिर ये Na और X का तुम्हें NaX बनाना है, और जब तुम NaOH लो तो तुम्हें वाटर बनाना है, और जब तुम Na2CO3 लो तो तुम्हें CO2 gas बनाना है। तो इससे ये रिएक्शन आपकी इजीली बैलेंस हो जाएगी। तो क्या मैं कहूँ कि ये दो यूनिट वाले कंपाउंड्स ही तो ये रिएक्शन देते हैं, और मैंने आपको दोनों यूनिट से करना बता दिया। आर का कोई रोल है ही नहीं, आर एज इट इज वहां कॉपी हो जाएगा, और ये जो यूनिट है इसके मिथाइल का हेलोफॉर्म बनाना है और रिमेनिंग पार्ट में ओ एन ए तुम्हें जोड़ना है, इससे तुम्हारे प्रोडक्ट्स तैयार हो जाएंगे। तो अब आर कुछ भी लगा दो, आई होप आप समझ गए, आपके प्रोडक्ट में कोई डिफरेंस आने वाला नहीं है। ठीक है, तो इसकी प्रैक्टिस करते हैं हम, और एक बार मैं आपको ये मैकेनिज्म से भी करके बताती हूँ कि कैसे होगा। मैकेनिज्म के थ्रू करना हमेशा ऑर्गेनिक में बेस्ट माना जाता है। तो देखो बच्चों, NaOH और X2 ने पहले रिएक्ट किया और रिएक्ट करके बनाते हैं NaX plus NaOx plus water. कितने बच्चे समझ पा रहे हैं कि NaX और वाटर तो फाइनल प्रोडक्ट्स में आ ही गए, तो इंटरमीडिएट कौन हुआ? NaOx। क्या आप समझ पा रहे हैं? इसी को फर्दर सारी रिएक्शन करानी है। तो हैलोफॉर्म रिएक्शन का इंटरमीडिएट होता है NaOx। तो ध्यान रखो, जब तुम्हें चेन रिएक्शन मिलती है ABCD वाली, तो ABCD में सामने वाला NaOH plus X2 भी लिख सकता है और इसी को रिप्लेस करके सामने वाला NaOH और X2 की जगह NaOx भी लिख सकता है। अगर एरो के ऊपर NaOx लिखा हुआ है तो तुम्हें पहचानना पड़ेगा कि ये हैलोफॉर्म रिएक्शन आ गई है, क्योंकि हैलोफॉर्म में जब NaOH और X2 react करते हैं तो जो NaOx बनता है वो ही फर्दर सारे काम कराता है, तो NaOx से भी दिया जा सकता है। इसी को कंपटीशन और बोर्ड में ऐसे दिया जा सकता है। इसी को कंपटीशन और बोर्ड में NaOx था ना, उसका OX माइनस लिख दिया, इसी को ये दे सकते हैं, भाई X की वैल्यू क्लोरीन ले ली, इसी को ये दे सकते हैं, इसी को ये दे सकते हैं, इसी को ये दे सकते हैं, ये भी लिखा हुआ हो सकता है। आपको समझना होगा, ये किसी भी पैटर्न में आपके पास लिखा हुआ आ सकता है, आपको इसे जज करना होगा। क्या कहते हैं इस आयन को? पी ब्लॉक चैप्टर में ये रिएक्शन भी पढ़ाई जाती है और नाम भी क्या कहते हैं? Sodium, what is the name of OX minus? Hypohalite. Hypohalite. अगर X की वैल्यू Cl है तो हाइपोक्लोराइट, Br है हाइपोब्रोमाइट, I है हाइपोआयोडाइट। तो ये आपकी रिएक्शन चल रही है। और कौन है जो आपका सारा काम कराएगा? NaOx। ये इसका पहला स्टेप है, ठीक है।
अगर हम मैकेनिज्म की बात करें तो ये इसका पहला स्टेप है। अब सेकंड स्टेप की बात करते हैं। किसको लेके चलूं बोलो? नीचे वाले को ले लेती हूँ, उसमें दोनों इन्वॉल्व हो जाएंगे, तो इसको लेकर हम चले। क्या था इसके अंदर? ये था C H three C H O H R था। जैसा कि मैंने आपको कहा, अगर टू ऑल होगा तो पहले टू ऑल टू ओन में बदलता है। कौन कराएगा ये ऑक्सीडेशन बच्चों? ये एन ए ओ एक्स ही कराएगा। यहां से जाएगी एक्टिव एच और अल्फा एच, और यहां से जाएगा ऑक्सीजन, और ये मिलाकर वाटर बाहर। आप देख सकते हैं water is one of the product. क्या बन गया? C H three C double bond O, एक एक्टिव और एक अल्फा गई और ये आर लगा हुआ है, और प्लस आ गया N A X. N A X product है ही, वाटर प्रोडक्ट है ही, कोई इशू नहीं है। और ये टू ऑल किस में कन्वर्ट हो गया? टू ओन में। ये स्टेप क्लियर है, टू ऑल टू ओन में बदल गया। अब मेरे पास कौन आया सामने? तीसरे स्टेप की बात करूंगी। अब मेरे सामने कौन आया? C H three C double bond O R. बच्चों अब मैकेनिज्म में दोबारा एन ए ओ एक्स की एंट्री होगी। ये तो सब बच्चे समझते हैं कि कोई भी स्पीशीज एक मैकेनिज्म में बहुत बार यूज हो सकती है, क्योंकि हम कोई एक मॉलिक्यूल लेकर नहीं चलते हैं, बहुत सारे मॉलिक्यूल होते हैं। तो आप एक स्पीशीज को बार-बार काम में ले सकते हो। तो क्या काम में लेना है? दोबारा एन ए ओ एक्स। अब एन ए ओ एक्स के तीन मोल काम आएंगे और ये तीन एच हटकर ये तीन एक्स भेजेगा। तो तीन मैं लिख देती हूँ, देखो <coughs> ठीक है, ये पहला एक्स एच की जगह, ये दूसरा एक्स दूसरे एच की जगह, ये तीसरा एक्स तीसरे एच की जगह, तो तीनों एच की जगह तीन एक्स आ गए। सी एक्स थ्री आ गया, C double bond O R safe है। और क्या आप देख रहे हैं, ये तीन एक्स दिए तो तीन एच बदले में आए, एन ए ओ एच बन गया। और एन ए ओ एच हमारा रिएक्टेंट था ही, कोई इशू ही नहीं है। एन ए ओ एच तो रिएक्टेंट था, वो बन गया है, दोबारा हम उसे काम में ले लेंगे। ये तीसरा स्टेप हो गया, ठीक है। अब fourth and last step mechanism में अगर आप जाते हो, क्या बन चुका है? C x three C O R और उसके साथ क्या बना हुआ है? एन ए ओ एच। इस तरह से क्लीवेज होगा। <coughs> यहाँ पर एन ए ओ और यहाँ पर एच, क्या बन गए वही प्रोडक्ट देखो, C H X three plus R C O O N. अब सब बच्चे टोटल करके देख लीजिए, वही नेट रिएक्शन आ रही है क्या जो मैंने आपको डायरेक्ट बताई, चेक करिए। जो इंटरमीडिएट्स हैं उन्हें काटिए, जो रिपीट हो रहे हैं उन्हें कैंसिल करिए और चेक करिए नेट वही आ रही है क्या।
NaOX इधर है और इधर भी है, कैंसिल हो जाएगा। ये इधर बना, इधर यूज हुआ, ये इधर बना, इधर यूज हुआ। नेट बनाइए, नंबर वन ये आ गया C H three C H O H R plus N A O H plus X two, heat करना है, प्रोडक्ट्स में एन ए एक्स आ रहा है, एन ए एक्स यहाँ भी है, एन ए एक्स आपका यहाँ भी है, प्रोडक्ट में हो जाएगा वो तो, प्लस वाटर आ रहा है, ठीक है, वाटर बना दिया मैंने, यहाँ भी निकला था वाटर, वो भी प्रोडक्ट में आ गया, plus C H X three आ गया और plus R C O O N A, ठीक है। तो ये आपका पूरा मैकेनिज्म। और अगर आप टू ओन से स्टार्ट करते हो, टू ओन से, तो यहीं से बिगिन हो जाएगा। और अगर आप टू ऑल से स्टार्ट करते हो तो पहले टू ऑल लेना, फिर एक्टिव और अल्फा एच हटा के उसे टू ओन में बदलना, फिर टू ओन से आप फर्दर उसको करना, तो ये रिएक्शन कंप्लीट हो जाएगी, ठीक है। तो मैकेनिज्म में ध्यान रखना, अगर किसी को हैलोफॉर्म रिएक्शन का क्वेश्चन देना है तो इधर तो ये यूनिट होगी या फिर ये यूनिट होगी, उसे चेक कर लेना। और एरो पर क्या क्या मिल सकता है, number one X two plus aqueous N A O H, aqueous K O H, aqueous N A two C O three, aqueous K two C O three. दूसरा वो दे सकता है X two plus O H minus, hydroxide ion दे दे। अगला वो दे सकता है ओ एक्स माइनस, फिर वो दे सकता है O C L minus, O I minus, O B R minus, फिर वो दे सकता है N A O I, N A O C L. अगर ओ माइनस दे तो यहाँ पर आई बना देना, अगर ओ सी एल माइनस दे तो यहाँ पर सी एल बना देना, तो उससे तुम्हारा डिसीजन हो जाएगा कि क्या बनेगा, ठीक है। तो ये कंप्लीट मैकेनिज्म, कौन रिएक्ट करता है, the compounds having C H three C H O H और C H three C O unit, किससे रिएक्ट करते हैं, हैलोजन, किसकी प्रेजेंस में, एल्कली। हीटिंग करना जरूरी है। क्या फॉर्म होता है, दो मेजर प्रोडक्ट फॉर्म होते हैं, एक तो हैलोफॉर्म फॉर्म होता है और एक दूसरा carboxylic acid having one carbon less, क्योंकि एक मिथाइल ग्रुप ही हमारा हैलोफॉर्म के अंदर कन्वर्ट हो जाता है, ठीक है। अब प्रैक्टिस कर लो। Propane two ol plus I two ले रही हूँ एन यू एच के साथ हीटिंग। नंबर टू एसिटोफिनॉन ले रही हूँ, खोलना ग्रुप को, ब्रोमीन ले लेते हैं और N A two C O three ले लेते हैं। हैलोजन बदल सकते हो, एल्कली बदल सकते हो, ठीक है। Number three pentane two one ले लिया, और अब की बार मैं NaOI लिख रही हूँ तो आपको पहचानना है इसको। नंबर फोर इथेनल ले लो, इथेनल भी देता है ना, और एरो पर मैंने ऐसे जनरल लिख दिया ओ एक्स माइनस। तो ये सारे पैटर्न तुम्हें जज करने आने चाहिए, सबको रिकॉग्नाइज करना सीखो। आई होप आपने अभी तक फर्स्ट वाला कर लिया होगा। कितने बच्चों को है कॉन्फिडेंस प्रोडक्ट सही निकलेगा? चेक करिए, मैं स्टेप बता रही हूँ, चेक करिए। सबसे पहले कंपाउंड में वो यूनिट्स हैं क्या, चेक करिए। हैलोजन है क्या, एल्कली है क्या, हीटिंग है क्या। सिखाया था कि इस यूनिट में जो मिथाइल ग्रुप है उसका हेलोफॉर्म बनेगा, हेलोजन आयोडीन है तो आयोडोफॉर्म बना दो, प्लस यहाँ से क्लीवेज हो मिथाइल चला गया और रेस्ट पार्ट में ओ एन ए जोड़ दो, तो क्या आ जाएगा सी एच थ्री। अच्छा एक और पॉइंट, ये टू ऑल है तो आपको मन में इस बात का ध्यान रखना है कि ये टू ओन में बदला जाएगा, और जब ये टू ओन में बदला जाएगा तो एक्टिव एच और अल्फा एच हट जाएगी, फिर ओ एन ए जुड़ेगा। तो क्या बन गया C H three C O O N N A I और, ठीक है। यहाँ देखिए, चेक करिए यूनिट है क्या, हैलोजन और एल्कली है। इस यूनिट में मिथाइल का हेलोफॉर्म बनता है, चाहे इधर दो या चाहे इधर दो, उससे नहीं फर्क पड़ना चाहिए। हैलोजन क्या दे रखी है, ब्रोमीन, तो ये बन गया C H B R three. Remaining part में मिथाइल से कट कर देना, रिमेनिंग पार्ट में ओ एन ए जोड़ देना, तो क्या आ गया रिंग पर C O O N A plus N A I, और इस बार आपने कार्बोनेट ले रखा है तो प्लस में क्या बनानी है, सी ओ टू। इसका आंसर बताइए क्या बनेगा। हम्म, यूनिट चेक करिए, है यूनिट मिथाइल आयोडीन है, आयोडोफॉर्म बनाइए, plus remaining part C H three C H two C H two C O O N A, remaining part में ओ एन ए जुड़ जाता है, तो क्या आ गया C H three C H two C H two C O O N A plus, अब प्लस वाले तो इसमें बना ही नहीं सकते हैं क्योंकि इंटरमीडिएट फॉर्म में दे रखा है, फिर भी एन ए आई आ जाएगा और वाटर आ जाएगा। नेक्स्ट को सेट करिए, C H three C H O को खोलिए, C double bond O H, check करिए यूनिट आ, यूनिट में मिथाइल का हेलोफॉर्म बनेगा, एक्स दे रखा है, रिमेनिंग पार्ट में ओ एन ए जुड़ जाता है, तो H C O O N A, H C O O N A आपका वही एन ए एक्स आ जाएगा प्लस आपका वाटर। ठीक है स्टूडेंट्स, तो आई होप आप हेलोफॉर्म रिएक्शन को लेकर आप कंफर्टेबल हैं। हेलोफॉर्म रिएक्शन में तीन रिएक्टेंट्स होते हैं और चार प्रोडक्ट्स होते हैं। हेलोफॉर्म फॉर्म होता है।
कार्बोक्सिलिक एसिड एक कम कार्बन एटम वाला फॉर्म होता है। हैलोफॉर्म रिएक्शन में टू ऑल और टू ओन का एसिड्स में ऑक्सीडेशन है और टू ऑल्स का during the mechanism two ons में ऑक्सीडेशन होता है। तो ये हैलोफॉर्म रिएक्शन के लिए चाहे इंटरमीडिएट पूछ लें, चाहे which statement is incorrect, distinction test, किसी भी फॉर्म में क्वेश्चन आए आप उसे हैंडल कर सकते हैं। ठीक है, अब जैसे मैं हैलोफॉर्म रिएक्शन का एक चेन क्वेश्चन बना देती हूँ। देखिए ऑर्गेनिक chemistry में कितनी तरह के क्वेश्चंस होते हैं, राइट शॉर्ट नोट, चेन वाले क्वेश्चंस, डिस्टिंक्शन टेस्ट, कन्वर्जन वाले क्वेश्चन। ठीक है, तो ये चेन वाला क्वेश्चन है, वर्ड प्रॉब्लम्स, अलग अलग तरह के कंसेप्चुअल क्वेश्चन तो आपके होते ही हैं। ये अब ये वाली चेन आपको कंप्लीट करनी है। ये आपका फ्री रेडिकल हेलोजिनेशन लाइट के साथ में मैंने पिछले वीडियो में भी आपको ये डाला था कि सेकेंडरी हाइड्रोजन ज़्यादा रिएक्टिव होती है प्राइमरी से, तो सेकेंडरी हटाइए, तो ए हो गया तुम्हारा C H three C H three. ठीक है, आगे मॉइस्ट ए जी टू ओ दे रखा है। मॉइस्ट ए जी टू ओ का मतलब ए जी टू ओ के साथ में मॉइस्चर है, ये दोनों मिलकर ए जी ओ एच बनाते हैं और फिर ओ एच आकर क्लोराइड को हटाता है, न्यूक्लियोफिलिक सब्सटीट्यूशन रिएक्शन। तो ये बन गया तुम्हारा C H three C H O H C H three, right. अब देखिए, अभी हमने पढ़ा कि इसमें ये यूनिट आ रही है, लिखा हुआ है, तो आप समझ गए ये हैलोफॉर्म रिएक्शन है। अब हैलोफॉर्म रिएक्शन में दो प्रोडक्ट्स बनते हैं, एक तो मिथाइल ग्रुप का तो आप हैलोफॉर्म बना देते हैं और जो रिमेनिंग पार्ट होता है उसको पहले टू ऑल को टू ओन में बदलते हो मन में और फिर ओ एन ई जोड़ देते हो यहाँ पे, तो इससे बनता है C H three C O O N A. अब मैंने चेन में दोनों को रखा, now you have to recognise कि सी किसको माने और डी किसको माने, तो इन सी लोगे और किसको डी लोगे सोचो।
कैसे पता किया जाता है? पता किया जाता है आगे कौन reagent खड़ा है उससे। नाउ यू कैन सी आगे केसीएन खड़ा है एंड यू ऑल नो कि अल्कोहलिक केसीएन सिर्फ एक्स के लिए काम करता है, एक्स हटा के सीएन लगाता है। तो जो हैलोजन वाला पार्ट है उसको सी बनाओ, क्योंकि सामने केसीएन वेट कर रहा है। तो सी आपका ये हो गया, और डी आप किसको बनाओ? सॉल्ट को, C H three C O N A को, क्योंकि आगे डाइल्यूट एच सी एल वेट कर रहा है। आपको मालूम है कि जब आप इस तरह से डाइल्यूट एच सी एल आता है तो वो एसिडिफिकेशन करता है। कैसे करेगा? एच और सी एल और एफ आप सॉरी एच और सी एल और एफ आ जाएगा आपका C H three C O O H, और सी आपने दिया हैलोफॉर्म को, और आपको मालूम है कि जब के सी एन आता है तो जितने हैलोजन होते हैं उतने हटकर सी एन लग जाते हैं। तो सी एच के साथ तीन आई हैं तो सी एच के साथ आपके तीन सी एन कनेक्ट हो जाएंगे। तो इस चेन क्वेश्चन से मैं आपको ये बताना चाह रही थी कि जनरली एक रिएक्शन में एक ही प्रोडक्ट मेन होता है, पर हैलोफॉर्म में दोनों है। सो हमें दो अल्फाबेट मिल सकते हैं, मे बी वो एक ही दे तो भी तुम्हें डिसीजन लेना है कि मैं किसको लूं, और दो दे दे तो भी तुम्हें डिसीजन लेना है कि मैं किसको लूं। तो आगे के reagent तुम्हें बताएंगे कि तुम्हें हैलोजन किसको लेना है और एसिड का सॉल्ट किसको लेना है। तो ये चेन रिएक्शन में आपको ध्यान रखना है, ठीक है। लास्ट क्वेश्चन जो हैलोफॉर्म रिएक्शन पे बन सकता है, दैट डिस्टिंक्शन टेस्ट। सब समझ चुके हैं आप। जैसे मैंने लिया propane one ol, propane two ol, right, सबको आता है answer. Propane one ol haloform reaction नहीं देगा, प्रोपेन टू ऑल देगा। दूसरा मैंने एसिटोफिनॉन एंड बेंजोफिनॉन, अच्छे से आप जानते हैं एसिटोफिनॉन में यूनिट है वो टेस्ट देगा, बेंजोफिनॉन नहीं देगा। मैंने बना दिया इथेनल एंड प्रोपेनल, आप अच्छे से जानते हैं इथेनल, इथेनल में ये यूनिट है, टेस्ट देगा। और प्रोपेनल तीन कार्बन में अल, आप चेक कर लीजिए इसमें यूनिट नहीं आ रही है, ये नहीं देगा। आपने बना दिया, अ, हेक्सेन टू ओन, हेक्सेन, अब आप अच्छे से जानते हैं टू ऑन देगा, थ्री ऑन नहीं देगा। तो आप देख सकते हैं two one versus any other one में ये टेस्ट लग सकता है। आप देख सकते हैं ethanal versus any other aldehyde, आप देख पा रहे हैं एसिटोफिनॉन बेंजोफिनॉन में लग जाएगा, वन ऑल और टू ऑल में लग जाएगा। यस, आप ये डिस्टिंक्शन टेस्ट लगा सकते हैं इथेनॉल वन वन ऑल, जैसे इथेनॉल के साथ प्रोपेन वन ऑल बना दीजिए तो इथेनॉल टेस्ट देगा, प्रोपेन नहीं देगा। तो ये कंप्लीट इंफॉर्मेशन थी आपकी हैलोफॉर्म रिएक्शन के लिए, तो करके जाना है। और एरो पर क्या-क्या मिल सकते हैं उससे आपको पता लगाना आ चुका है, और दोनों प्रोडक्ट्स में से किसको सॉल्ट लेना है और किसको हैलोफॉर्म लेना है इसका आपको पता रखना है। तो कल ही आप लोगों का एग्जाम है बच्चों, सबको मेरी तरफ से बहुत बहुत विशेस, बेस्ट ऑफ लक। जितनी मेहनत आप लोगों ने की है माइंड में स्टोर है। अगर आप लोगों ने रिटर्न प्रैक्टिस किया है, कंसेप्चुअली पढ़ाई किया है, तो आपको एग्जाम में कोई दिक्कत नहीं आएगी। पूरे कॉन्फिडेंस के साथ है, ट्वेंटी मिनट्स का जो टाइम मिले उसमें सारे क्वेश्चन से एक बार गो थ्रू होना है। ओके स्टूडेंट्स, कोई भी इस लेक्चर में आपको डाउट आता है आप मुझे कमेंट करिए, आपके कल के एग्जाम के पहले ही मैं आपका प्रॉब्लम सॉल्व कर दूंगी। Thank you very much student.